नमस्कार दोस्तों, आज मैं इस वीडियो में आपको समझाऊंगा कि LIC के पोर्टल पर online premium payment का भुगतान करना कितना आसान है। सबसे पहले मैं इस लिंक पर क्लिक करूंगा। ये लिंक मैंने आपको मेरे यूट्यूब के नोट्स में भी डाल रखा है, तो आप वहां से भी इसको नोट कर सकते हैं। जब मैं इस पर लिंक पर क्लिक करता हूं तो ये पेज मेरे सामने आ जाता है। मुझे इस सिलेक्शन में जाके रिन्यूअल प्रीमियम सिलेक्ट करना है और अभी इसे प्रोसीड पे क्लिक करूंगा। अब आपको यहाँ पर आपका पॉलिसी नंबर और बाकी की डिटेल्स एंटर करनी है। तो मैं पॉलिसी नंबर एक डालता हूँ। उसके बाद आपको आपका प्रीमियम अमाउंट डालना है, जो कि बगैर जीएसटी वाला प्रीमियम आपको डालना है। अगर उसमें कोई जीएसटी होगा तो वो अपने आप LIC उसमें ऐड कर देगी, तो आपने सिर्फ बगैर जीएसटी का ही प्रीमियम डालना है। आपका डेट ऑफ बर्थ डालिए, उसके बाद में आपका जो ईमेल आईडी है वो आप इसमें एंटर कर दीजिए। जो ईमेल आईडी आप यहाँ पर देंगे उसी पर आपकी रसीद ईमेल की जाएगी। ज़रूरी नहीं है कि ये ईमेल आईडी पहले से LIC में रजिस्टर हो, आपका जो रेगुलर ईमेल आईडी है वो आप डाल सकते हैं। और जो आप यहाँ पे आपका मोबाइल नंबर एंटर करेंगे, इस मोबाइल पर आपको एसएमएस में कंफर्मेशन आ जाएगा। इसके बाद में आपको ये कंफर्म कर रहा है, आपने एग्री का चेक टिक, टिक मार्क पे सिलेक्ट करना है और सबमिट कर देना है। आप इस प्रोसेस में एक से भी ज़्यादा पॉलिसी का पेमेंट कर सकते हैं। जैसे अगर मेरे ये एग्जांपल में आपको बताता हूँ, एक और अगर मेरे पास पॉलिसी होती तो मैं वो पॉलिसी का भी डिटेल डाल देता। और उसका भी प्रीमियम हम डाल देते हैं और उसको मैं ऐड टू लिस्ट कर देता हूँ। तो देखिए अभी मेरे पास में दो पॉलिसी आ गई हैं। पहली पॉलिसी जिसका प्रीमियम है सिक्स टू थ्री सेवन और दूसरी पॉलिसी जिसका प्रीमियम है नाइन थ्री नाइन टू। अब इन दोनों प्रीमियम को हम प्रोसीड पे क्लिक कर लेते हैं। तो मेरा टोटल प्रीमियम आ गया पंद्रह हज़ार छः सौ twenty nine rupees, fifteen thousand six hundred and twenty nine. तो इन दोनों का मैं सिंगल पेमेंट कर सकता हूँ। मैंने चेक एंड पे पे क्लिक किया। आप आपका जो पेमेंट है अब ये बिल डेस्क के गेटवे के द्वारा पे कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप इसके चेक एंड पे पे फिर क्लिक कर दीजिए।
तो ये आपके पास ऑप्शन आ जाते हैं, credit card, debit card, debit card plus ATM pin, internet banking, wallet, QR या यूपीआई। ये इतने सारे आपके पास पेमेंट करने के ऑप्शंस हैं। और एक और चीज़ बताना चाहूँगा कि क्रेडिट कार्ड के माध्यम से भी अगर आप पे कर रहे हैं तो कोई उसके ऊपर आपका एक्स्ट्रा चार्ज नहीं लगेगा। तो मैं अभी फ़िलहाल क्रेडिट कार्ड पे क्लिक करता हूँ तो ये क्रेडिट कार्ड का जो पेमेंट गेटवे का जो स्क्रीन है ये मेरे सामने आ जाएगा। यहाँ पे मैंने जैसे हम लोग बाकी से भी कोई भी टाइप के शॉपिंग के लिए हम अपने क्रेडिट कार्ड की डिटेल डालते हैं, उसी तरह से आपने इसमें क्रेडिट कार्ड की आपकी डिटेल डालनी है और नीचे इस मेक पेमेंट बटन पे दबाना है। उसके बाद में आपको जो ओटीपी आएगा वो ओटीपी डालकर आपने ये ट्रांजैक्शन को कंप्लीट करना है। That's it. इसके बाद आपका प्रीमियम पेमेंट हो गया और आपको जो इसकी रसीद है वो आपको ईमेल पर आ जाएगी और आपको इसका कंफर्मेशन एसएमएस पर भी मिल जाएगा। तो दोस्तों, आशा करता हूँ कि मेरा ये छोटा सा वीडियो आपको प्रीमियम पेमेंट करने में एक आसानी से तरीका बता देगा। Thank you very much, धन्यवाद, ऑल द बेस्ट.